दोस्तों, हालांकि हमने कई सारी वीडियोस बनाई, आपको अलग-अलग यूनिवर्सिटीज के बारे में बताया, उनके अप्रूवल्स के बारे में बताया, कोर्सेज के बारे में भी बताया और कई बार हमने यूनिवर्सिटीज को पर्सनली जाकर विजिट भी किया। Kalinga University जो कि छत्तीसगढ़ में स्थित है, Kalinga University के बारे में कई सारे आप लोगों के सवाल हमारे पास आते हैं। कई बार आप पूछते हैं UNIVERSITY के बारे में, अप्रूवल के बारे में, कोर्सेज के बारे में, पर अभी लगातार जो हमसे सवाल पूछे गए वो सवाल है कि क्या Kalinga University के पास डिस्टेंस का अप्रूवल है? डिस्टेंस का अगर अप्रूवल है तो कौन-कौन से कोर्सेज ये UNIVERSITY डिस्टेंस में करवाती है, UNIVERSITY में अप्रूवल कब आया डिस्टेंस का, और भी कई सारी बातें Kalinga University के बारे में, सिर्फ डिस्टेंस के बारे में कि डिस्टेंस में कौन-कौन से कोर्सेज है, उसकी क्या फीस है और साथ में कब अप्रूवल आया है, उसके बारे में आप डिस्कस करेंगे अपने इस वीडियो में। ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है UNIVERSITY INDIA। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, जितने भी लोग आप में से हमारी वीडियोस के साथ लगातार जुड़े हुए हैं, लगातार हमारी वीडियोस को देखते हैं, आपने काफी कुछ जाना होगा अलग-अलग यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस और कोर्सेज के बारे में। Kalinga University, हालांकि UNIVERSITY बहुत फेमस है स्टूडेंट्स के बीच में, कई सारे स्टूडेंट्स अलग-अलग कोर्सेज को करने के बाद में अलग-अलग सेक्टर्स में जाते हैं जॉब करने के लिए, साथ में बहुत सारे स्टूडेंट्स भेजते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कराने के लिए भी। अब सवाल सबसे बड़ा यह है, कई सारे स्टूडेंट जिन्होंने रेगुलर की डिग्री ली है बट फिर भी वो बोलते हैं कि सर हमने डिस्टेंस में किया है, या डिस्टेंस वाले बोलते हैं हमने रेगुलर में किया है। दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझिए कि Kalinga University के पास अगर हम अप्रूवल की बात करें डिस्टेंस का, तो जो लोग कहते हैं, जो एक लोगों के व्यूज हैं, लोगों के कमेंट्स हैं हमारे पास, वो कहते हैं कि 2020 जनवरी में UNIVERSITY के पास डिस्टेंस का अप्रूवल आया। मतलब कि 2020 में एडमिशन लिए गए होंगे, अभी 21 चल रहा है तो 21 में फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स का कंप्लीट हो गया होगा। तो इसका मतलब क्लियर है कि कंप्लीट कोर्स तो अभी तक नहीं हुआ, मतलब कि ना तो यूजी कंप्लीट हुआ ना पीजी कंप्लीट हुआ, या फिर एक साल के कोर्सेज हों वो जरूर कंप्लीट हो सकते हैं। पर क्वेश्चन यह खड़ा होता है कि UNIVERSITY के पास कोर्सेज कौन-कौन से हैं जो डिस्टेंस में UNIVERSITY करवाती है। UNIVERSITY अपनी वेबसाइट पर खुद ही डालती है, बताती है UNIVERSITY कि बैचलर ऑफ आर्ट्स, हमारे पास बैचलर ऑफ आर्ट्स है डिस्टेंस में कराने के लिए, बैचलर ऑफ कॉमर्स भी है कराने के लिए, bachelor of business administration BBA university करवाती है डिस्टेंस में, diploma in computer application university DCA भी करवाती है, और साथ में ही PG diploma in computer application PGDCA आप जिसे बोलते हैं। ये पांच कोर्सेज UNIVERSITY ने अपनी वेबसाइट पर डाले हैं।
यूनिवर्सिटी की हम फीस की बात करें, फीस भी हालांकि यूनिवर्सिटी कुछ ज्यादा नहीं है। फीस पर हम एक इंडिविजुअल वीडियो लेकर आएंगे, इसमें आपको बताएंगे कंप्लीट कि क्या यूनिवर्सिटी चार्ज करती है। पर मैं आपको बता दूं यूनिवर्सिटी की इतनी ज्यादा फीस नहीं है डिस्टेंस को करने के लिए। आप में से जितने भी स्टूडेंट्स ने जो भी कोई कोर्स किया है Kalinga University से, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, या कोई पर्सनल डिटेल आप जानना चाहते हैं यूनिवर्सिटी के बारे में, कुछ भी आप जानना चाहते हैं, आप हमें पर्सनली व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, हम उसका आपको रिप्लाई जरूर करेंगे। जो मैंने आपको बताया ये पांच कोर्सेज ही यूनिवर्सिटी के पास डिस्टेंस में अप्रूव्ड है, जो यूनिवर्सिटी करवाती है, जो आप जिनकी वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हो। बाकी सारे कोर्सेज जो अलग कोर्सेज हैं, जैसे आप कई बार हमें एमबीए बोलते हो, बीएससी बोलते हो, अलग-अलग कोर्सेज की मार्कशीट्स हमें भेजते हो दोस्तों, वो डिस्टेंस नहीं है, वो रेगुलर ही है। आपने कैसे किया वो बेहतर आप जाने। और बाकी यूनिवर्सिटी की अगर हम वैल्यू की बात करें, यूनिवर्सिटी यूजीसी रिकॉग्नाइज है, यूजीसी अप्रूव्ड है यूनिवर्सिटी, और भी कई सारे अप्रूवल्स है। किस अप्रूवल के बारे में आप जानना चाहते हैं उसके कमेंट का और उसके आपके जो क्वेश्चन है उनका हमें इंतजार रहेगा। दोस्तों अच्छा लगा आज का वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो हम आपके लिए एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।